तो देखा ना फ्रेंड्स आपने कितनी बेहतरीन और कितनी अच्छी हमारी बचे हुए चावल से ये kheer बन के रेडी हुई है। हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome करती हूँ आपका अपने ही कुकिंग चैनल पर जिसका नाम है Restaurant Style. तो फ्रेंड्स आज हम एक बहुत ही मज़े का मीठा बनाने वाले हैं। जी हाँ, हम ये बचे हुए चावल से kheer बनाने वाले हैं जो बहुत ही घर में सबको पसंद आती है और बहुत चाव से सब इसे खाते हैं। तो ये देखिए, इसमें हम ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स यूज़ नहीं करेंगे, बस सीधे साधे चीज़ घर की चीज़ों से हम इसे मलाईदार और गाढ़ी गाढ़ी kheer बनाएंगे। तो ये देखिए, हमने लिया है रात के एक कटोरी चावल, बचे हुए चावल है ये। और इसके साथ में हमने लिया है एक चम्मच कस्टर्ड पाउडर, थोड़े से ड्राई फ्रूट्स ले लिए हैं हमने अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट्स, और एक छोटा चम्मच इलायची पाउडर और 1 लीटर दूध। तो 1 लीटर दूध में से हमें 1 कप दूध साइड को निकाल लेना है और उसी 1 कप दूध में से आधा कप दूध हमें इन चावलों में डाल देना है और चावलों को अच्छी तरीके से भिगो देना है। ये देखिए, हमने आधा कप दूध इसमें डाल दिया है और चावल को अच्छे से भिगो दिया है। अब हम इन चावलों को इसी दूध के साथ में दरदरा सा मिक्सर में पीस लेंगे। ज़्यादा बारीक पेस्ट हमें नहीं करना है, हमें बस दरदरा सा पीसना है। ये देखिए, इस तरीके से, ये बारीक पेस्ट नहीं है। अब हम गैस पे दूध उबलने के लिए रख देंगे। कोई भी मोटे तले का बर्तन हमें ले लेना है और जो 1 लीटर दूध है वो हमें उबलने के लिए रख देना है। जैसे ही दूध में उबाल आएगा हम इसमें पीसे हुए चावल को डाल देंगे। इसमें हम थोड़ा सा केसर के धागे डाल देंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हो। अब हम इसमें पीसे हुए ये चावल डाल देंगे और अच्छी तरीके से इसको हिला देंगे। बिल्कुल हमें इसमें लम्स नहीं पड़ने देना है। स्लो फ्लेम के ऊपर इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। इसी तरीके से हमें बीच बीच में हिलाते हुए इसको पकाना है जब तक कि दूध हमारा गाढ़ा ना हो जाए। ये हम अपने पसंद के थोड़े से ड्राई फ्रूट्स इसमें डाल देंगे। आप चाहे तो जो भी आपको पसंद हो वो डालिए। तो ये देखिए, दूध काफ़ी गाढ़ा हो चुका है और साइडों की जो मलाई है वो भी खुरच खुरच के हमने इसमें मिक्स कर दी है, जिससे कि ये काफ़ी मलाईदार और काफ़ी गाढ़ा बन के रेडी हुआ है। अब हम इसमें डालेंगे चीनी। तो ये देखिए, मैंने इसमें 1 कप चीनी डाल दी है। चीनी आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हो, अगर ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हो तो ज़्यादा डाल सकते हो। चीनी घुलने तक हम इसी तरीके से इसको पकाते रहेंगे। इलायची पाउडर डाल देंगे। अब जो आधा कप दूध हमने बचा के रखा था उस आधे कप दूध में हम 1 चम्मच कस्टर्ड पाउडर को अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और ये जो कस्टर्ड पाउडर का मिक्सचर है वो भी हम इसमें डाल देंगे।
अच्छी तरीके से इलायची पाउडर को और कस्टर्ड को हम मिक्स कर देंगे। ये देखिए 10 मिनट पकने के बाद हमारी kheer कितनी अच्छी लग रही है। बिल्कुल भी दूध फटा नहीं है और चावल और सब कुछ अच्छे तरीके से मिक्स हो चुके हैं। ये मलाईदार और गाढ़ी गाढ़ी kheer बनके रेडी हो चुकी है। kheer को खाने के अपने तरीके होते हैं फ्रेंड्स। कोई गर्म kheer खाना पसंद करता है, कोई ठंडी kheer खाना पसंद करता है। आप जैसे भी पसंद करते हो, आप ठंडी करके खाइए या फिर गर्मा गर्म खाइए, ये दोनों तरीक़ों से बहुत टेस्टी लगने वाली है। तो चलिए इसको प्यालों में या फिर इस तरीके से मिट्टी के कुल्हड़ में या कोई भी अच्छे से बर्तन में हम इसको निकाल लेंगे। तो देखा ना आपने कितनी शानदार बचे हुए चावल से हमारी ये kheer बन के रेडी हुई है। आप लोग भी ज़रूर बनाएं और आपको कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर ज़रूर बताएं। ऊपर से हम ड्राई फ्रूट से गार्निश करेंगे। तो देखा ना फ्रेंड्स आपने कितनी बेहतरीन और कितनी अच्छी हमारी बचे हुए चावल से ये kheer बन के रेडी हुई है। तो आप लोगों को कैसे लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर ज़रूर बताइए। Thank you.